हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं रमाकांत पटेल और आप देख रहे हैं SCIENCE ZONE Academy Chhindwara। बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि सर MPPAT की काउंसलिंग कब होगी, हमारा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। तो स्टूडेंट्स, Cut Off पर सबसे पहले बात कर लेते हैं, फिर आएंगे हम लोग काउंसलिंग के बारे में, डॉक्यूमेंट कौन-कौन से लगेंगे उस पर भी चर्चा करेंगे, कितनी फीस लगने वाली है, कॉलेज की प्रेफरेंस आपको कैसे करना है, चॉइस फिलिंग जिसे हम लोग कहते हैं, उस पर भी हम बात करेंगे। तो सभी पॉइंट पर हम लोग वन बाय वन करके आते हैं। सबसे पहले बात कर लें, सिलेक्शन होता है रैंक के अकॉर्डिंग, नंबर से रैंक बनती है, एक स्टेप आगे बढ़ो आप भी, ठीक है। नंबर लेके मत चलो, सर मेरे 90 नंबर आए हैं, सर मेरे 85 नंबर आए हैं, मेरा सिलेक्शन हो जाएगा क्या? तो भाई आप अपनी रैंक देखो, यदि आपकी जो कंसोलिडेटेड रैंक है यदि वो 750 के अंदर में है तो आप बीएससी एग्रीकल्चर कर सकते हैं। मैथ्स वाले बच्चे जो हैं जिन्होंने पेपर दिया होगा बीटेक के लिए, तो स्टूडेंट्स यदि उनकी, ठीक है, 100 के अंदर में रैंक है तो उनके चांसेस बनेंगे, ठीक है, बीएससी इंजीनियरिंग के लिए। फॉरेस्ट्री यदि आप करते हैं तो यदि स्टूडेंट्स आप लोगों की रैंक जो है 1000 या 1100 1200 तक भी है तो आपको फॉरेस्ट्री मिलने के चांसेस हैं। यदि स्टूडेंट्स आप लोगों की जो रैंक है यदि वो लगभग 1000 के अंदर में है तो आपको हॉर्टिकल्चर मिलेगा। 800 तक भी यदि आपकी है, 800 900 तक भी दी है तो आप बीएससी एग्रीकल्चर के सपने देख सकते हो, ठीक है। लेकिन 750 बच्चों का सिलेक्शन होगा, बाकी के भी चांसेस बनते हैं क्योंकि कुछ बच्चे नीट में चले जाते हैं, कुछ जे डबल ई ज्वाइन, ज्वाइन कर लेते हैं, कुछ लोगों का PVFT निकला है, कुछ लोगों का एडिट निकला हुआ है। अपने ही कोचिंग से स्टूडेंट्स कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनका PVFT भी निकला है, एडिट भी निकला है, MPPAT भी निकला है, और कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिन्होंने नर्सिंग भी एग्जाम दिया, उसमें भी अच्छे खासे नंबर है। क्या आपको फ्री सीट मिलती है, ठीक है, अच्छे नंबर हैं आपके, 105 नंबर के आसपास में है, 104 नंबर के आसपास में, तो आप सभी बच्चों को फ्री सीट मिलेगी, जिसमें आपका हॉस्टल का और कॉलेज की फीस 18,400 रुपये लगेगी। लेकिन यदि आपके नंबर जो हैं वो 90 से लेकर 100 के बीच में हैं तो स्टूडेंट्स आप लोगों को पेमेंट शीट यदि मिलती है तो 36,700, ठीक है, 5 रुपये आप लोगों को तुरंत में लगेंगे। तो स्टूडेंट्स काउंसलिंग चालू होने वाली हमारी क्रिप्स की वेबसाइट पर, आप सभी लोगों को पता होगा क्रिप्स की वेबसाइट, तो उसकी लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। यहाँ पर स्टूडेंट्स आप लोगों को, ठीक है, अपडेट मिलते जाता है, कुछ इस तरीके से आप लोगों को स्टूडेंट्स यहाँ पर अपडेट मिलेगा, काउंसलिंग का शेड्यूल आ जाएगा, एडमिशन प्रोसेस आ जाएगी, ठीक है, सारी जानकारी आ जाएगी, पेमेंट रिसीट वगैरह सब कुछ आएगा आप लोगों का। या आप राजमाता विजयराजे सिंधिया की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जाकर ये देख सकते हैं। जब आपकी काउंसलिंग चालू हो जाएगी तो स्टूडेंट्स इस तरीके से जो अभी आपको आ रहा है ये पूरा आपको यहाँ लिखा आएगा, जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय के द्वारा काउंसलिंग चालू या ग्वालियर के द्वारा काउंसलिंग चालू हो जाएगी आप लोगों की। वेटनरी का जब आएगा तो वेटनरी के लिए कुछ इस तरीके से काउंसलिंग का अपडेट आ जाएगा। जब स्टूडेंट्स आप कॉलेज का प्रेफरेंस करेंगे तो जो बच्चे फ्री और पेमेंट दोनों में भरे तो वो पहले जबलपुर फ्री सीट, जबलपुर ही ग्वालियर, फिर आपका जो भी आप फ्री फ्री चाहते हैं, आप पेमेंट चाहते ही नहीं तो सारे कॉलेज को पहले फ्री में भर दो, फिर सारे कॉलेज को पेमेंट में भर दो। कोई भी कॉलेज ऊपर नीचे भर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। सर हमारे तो ठीक है 100 नंबर है, क्या हम जबलपुर पहले रख दें, इसमें आ, हमारे सर 130 नंबर आए हैं, 135 नंबर आए हैं, 142 नंबर आए हैं, क्या हम पहले जबलपुर रख दें? जो कॉलेज आपकी पसंद का है आप उसे पहले नंबर पर रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन सबसे पहले पूरे क्या करना है आप लोगों को, अपने पसंद के कॉलेज रखना है पूरे फ्री वाले।
और फिर अपने पसंद के रखना है पूरे पेमेंट वाले, ठीक है। ऐसा नहीं करना फ्री पेमेंट फ्री पेमेंट, और जिसको पेमेंट सीट में कोई एक ही चाहिए कि सर हमें ग्वालियर ही चाहिए, चाहे वो फ्री में मिले चाहे पेमेंट में मिले, ग्वालियर के अलावा हम कुछ नहीं लेंगे, भैया वो फिर फ्री और पेमेंट करें। जैसे ये बिटिया थी कोचिंग संस्थान की हमारी, जिनको क्या चाहिए था, जिनको जबलपुर कॉलेज चाहिए था फ्री में और जबलपुर ही चाहिए था पेमेंट में, कि सर जबलपुर पहली प्रायोरिटी में। तो स्टूडेंट जब इनका रिजल्ट आया तो आप देख सकते हैं जबलपुर कॉलेज इन्हें अलॉट हो चुका, अलॉटमेंट कॉलेज, तो इन्हें लास्ट ईयर जो है जबलपुर कॉलेज मिल गया था, कोचिंग की बिटिया हैं, ठीक है। और जब आपको कॉलेज मिलेगा तो पाँच हज़ार रुपये आपको तुरंत भुगतान करना पड़ेगा ऑनलाइन। जी हाँ, जैसे ही आपको कॉलेज अलॉट होगा पाँच हज़ार की आपके पास में व्यवस्था होनी चाहिए और बची फीस कॉलेज ले जाकर आपको देना होगा सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ में। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा जो होगा आपकी ये क्रिप्स की वेबसाइट पर। यहाँ आप लोगों को, ठीक है, अपनी आईडी और पासवर्ड जनरेट करना पड़ेगा। जैसे आप फेसबुक की आईडी पासवर्ड बना लेते हो, ठीक है, ईमेल आईडी पासवर्ड बनाते हो वैसे, लेकिन कब, जब आपकी काउंसलिंग चालू हो जाएगी तब बनाना, अभी बना के, ठीक है, आपको रिस्क नहीं लेना है, बाद में बनाइएगा। फिर आप लोगों को स्टूडेंट्स चॉइस फिलिंग करना है, जो हमने आपको बताया थे कि भैया कॉलेज का सिलेक्शन कुछ इस तरीके से आप लोगों को करना है, फ्री पेमेंट या पहले फ्री फ्री फिर बाद में पूरे पेमेंट पेमेंट वाले। इसके बाद में आपको स्टूडेंट्स क्या होगा, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाना होगा। रिजल्ट के बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं होते pat में, पॉइंट नोट कीजिएगा। पहले ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा आपका, स्टूडेंट्स फीस पे होगी, पार्शियल फीस आपका, ठीक है। ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन होता है वो पाँच सौ पचास रुपये लगते हैं। तो काउंसलिंग की फीस कितनी है स्टूडेंट्स, पाँच सौ पचास रुपये आप लोगों को काउंसलिंग की फीस लगेगी। इन कॉलेज में से किसी भी कॉलेज में, जो भी आप लोगों को यहाँ पर लिस्ट नजर आ रही है, जो भी कॉलेज आप चाहते हो, जो भी आपके, ठीक है, शहर के पास में कॉलेज है, उस कॉलेज में आपको कौन से एग्रीकल्चर वाले कॉलेज में जाके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पहले करवाना होगा, फिर आपको कॉलेज मिलेगा। कॉलेज मिलने के बाद में आपको क्या करना है, पाँच हज़ार रुपये फीस उस कॉलेज के नाम पर तुरंत पे करना पड़ेगा और फिर जो कॉलेज आपको मिला है उस कॉलेज में आपको बची फीस लेकर जाना होगा। तो ये छः चरणों में आप लोगों की काउंसलिंग होने वाली है। इन छः चरणों की जानकारी आप लोगों को नहीं होगी, यदि है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। पहले आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा अपने, ठीक है, सारे आपको कॉलेज सेलेक्ट करना पड़ेगा, कौन से कॉलेज को आप पहले दूसरे तीसरे नंबर पर लेना चाहते हैं, कॉलेज सिलेक्शन हो जाएगा। फिर आप लोगों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना पड़ेगा। जैसे मान चलो आपको जबलपुर कॉलेज चाहिए लेकिन आपके पास में सागर है, तो आप सागर में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। कॉलेज होना चाहिए, ठीक है, MPPAT वाला। यदि आपको चाहिए जबलपुर, लेकिन यदि आप इंदौर में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराओगे तो आपको ऐसा नहीं कि भैया इंदौर मिलेगा, आपको मिलना है तो जबलपुर ही मिलेगा। आपको चाहिए ग्वालियर, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपने करवा लिया बालाघाट में, उससे कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद में आप लोगों को स्टूडेंट्स कॉलेज अलॉट होगा, नंबर के अकॉर्डिंग मिलना है नहीं मिलना है आपको पता है, मैंने आपको बता दिया क्या Cut Off रहने वाला है। कॉलेज मिल जाएगा। इसके बाद में आप लोगों को पाँच हज़ार फीस पे पटाना होगा, ठीक है, जो कॉलेज मिलेगा उस कॉलेज के नाम पर। फिर इसके बाद में स्टूडेंट्स आप लोगों को उस कॉलेज में जाना होगा, एक डेट जनरेट हो जाती है कि भैया इस डेट में जाना है। इस तरीके से स्टूडेंट्स काउंसलिंग की आपकी डेट जो है वो जारी की जाती है। आप देख सकते हैं काउंसलिंग की डेट आ जाती है कि भैया आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन कब तक होंगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब तक होंगे, कॉलेज की लिस्ट कब आएगी, काउंसलिंग कब होगी, सब कुछ।
तो स्टूडेंट्स अभी लगभग आप लोगों को पंद्रह दिन वेट करना है। जैसे ही कोई अपडेट आएगा सबसे पहले हम बताएंगे, ठीक है। पैनिक नहीं होना है, परेशान नहीं होना है, ठीक है। जो भी अपडेट आएगा हम आपको बताएंगे। और जिन बच्चों के नंबर कम है आप टाइम वेस्ट ना करें। यदि आप कोचिंग ज्वाइन करना चाहते हो तो स्टूडेंट्स हमारे कोचिंग में नए बैचेस स्टार्ट हो गए हैं। आपको स्टार्टिंग से फुल कोर्स विथ रिवीजन करा के दिया जाएगा 2024 के पेपर तक। जब तक पेपर नहीं होगा तब तक आपकी कंटिन्यू क्लासेस चलेगी पेपर के एक दिन पहले तक। पूरा कोर्स एचडी क्वालिटी में रिकॉर्डेड भी मिलेगा, ठीक है। दो घंटे की आपको ऑनलाइन क्लासेस भी मिलेंगी, कोचिंग के notes, books, practice set, test series, model question paper, पूरी तैयारी करवा के देंगे। और जो हम पढ़ाएंगे हर बार वही आता है। इस बार भी स्टूडेंट्स 200 से ज़्यादा बच्चों का सिलेक्शन कोचिंग संस्थान से हुआ है। पूरे मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा कोचिंग सिलेक्शन यदि किसी के हुए हैं तो वो है SCIENCE ZONE ACADEMY। हर बार रिकॉर्ड तोड़ बच्चों के नाम सहित आपको बताते हैं हम। तो यदि आप भी इंटरेस्टेड हैं तो जरूर संपर्क कीजिएगा मेरे मोबाइल नंबर nine four zero seven three eight four zero four two पर। तो स्टूडेंट्स मिलेंगे फिर ऐसे अन्य वीडियो के साथ में, तब तक के लिए thank you and all the best for your future. Bye bye and take care.